तो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे हमने रिसेंटली यार देखा था कि MIUI 12 जब इंडिया में लॉन्च हुआ था तो कुछ शेड्यूल हमको दिया गया था जिसमें आपको बताया गया था कि प्लान कौन-कौन से रिलीज़ होने वाले हैं, MIUI 12 कौन-कौन से डिवाइसेस के लिए आएगी। हालांकि जितनी उम्मीद थी उतना बताया नहीं गया, सिर्फ यहाँ पे Redmi Note 8 Pro तक आपको बताया गया था कि यहाँ पे अगस्त में आने की उम्मीद रहेगी, लेकिन फ़िलहाल हमारे पास वो नहीं आया अपडेट। Redmi Note 9 Pro वगैरह भी लिखा था लेकिन किसी में नहीं आया। लेकिन यहाँ पे यार thanks कहना चाहूँगा टेक्नो शिवांग को, जिन्होंने मुझे इस बारे में बताया। यहाँ पे अब MIUI की जो चाइना वेबसाइट है उसके अंदर इस चीज़ को फुली अपडेट कर दिया गया है कि कौन-कौन से डिवाइसेस को MIUI 12 कब तक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने स्क्रीन पे, आप देख सकते हो MIUI 12 stable version release plan, जिसमें आप यहाँ पे देख पाओगे कि फर्स्ट बैच आपको रिलीज्ड देखने को मिलेगा। हालांकि इनमें से सिर्फ दो डिवाइस ही इंडिया में अवेलेबल है, जो कि है Redmi K20 और K20 Pro। दोनों को ही ऑलरेडी यहाँ पे MIUI 12 की अपडेट आ गई है। तो एक चीज़ आप इस डिवाइस जो लिस्ट में आपको दिखा रहा हूँ उससे समझ सकते हो कि आने वाले दिनों में आपके जो इंडिया के अंदर डिवाइस है उसको अपडेट कब तक मिल जाएगा। इसके अंदर Redmi Note 8 का भी आपको डिवाइस मिलेगा क्योंकि उसका बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं। Redmi Note 8 Pro को ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुका है अपडेट। अगर मैं आपको यहाँ पे नीचे लेके आऊँ सेकंड बैच में, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा the push is expected to be completed gradually before the end of September 2020। तो यहाँ पे अब ये चीज़ आप मान के चल सकते हो कि सितंबर के एंड तक जितने डिवाइसेस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं उतने डिवाइसेस का अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा इंडिया के अंदर। अब यहाँ पे डिवाइस में देखें जो कि इंडिया के अंदर अवेलेबल हैं तो उसमें से Redmi Note 8 Pro देखने को मिलता है, जिसको तो फिलहाल फाइनली स्टेबल ऑफिशियल देखने को मिल गई है। इसके अलावा दूसरा डिवाइस देखने को मिलता है Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 7, जिसको अभी फिलहाल इंडिया में बीटा टेस्टिंग के अंदर MIUI 12 देखने को मिली है। फिलहाल तो यही सिर्फ तीन डिवाइसेस हैं जिसका नाम आपको देखने को मिलेगा, जो कि सितंबर के एंड तक यहाँ पे आने की पूरी उम्मीद आपको मिल जाएगी। लेकिन अब यहाँ पे बात कर लेते हैं थर्ड डिवाइस का, जो भी लिखा है टू बी अपडेटेड, यानी इसका अभी भी कुछ फिक्स नहीं है। हो सकता है सितंबर में ही आ जाए, हो सकता है सितंबर के बाद अक्टूबर में आए, या उसके थोड़ा और यहाँ पे ये लेट हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो उस डिवाइस लिस्ट में आपको Redmi Note 8 देखने को मिलेगा, जो कि थर्ड बैच में आएगा, सेकंड बैच में ये नहीं देखने को मिलता है। उसी के अलावा Redmi 8, Redmi 8A Red और Redmi 7, Redmi 7A, Redmi 6 Pro, Redmi 6, Redmi 6A, Redmi Note 5 और Redmi S2 यहाँ पे देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बता दूं तो Redmi Note 6 Pro जो कि चाइना में लॉन्च नहीं हुआ था वो भी इसी लिस्ट में आएगा। उसी के अलावा Redmi Note 5 और Note 5 Pro दोनों एक ही डिवाइस है, तो वो भी आपको थर्ड बैच में ही देखने को मिलेगा। उसी के अलावा जो भी यहाँ पे यार डिवाइस रिलीज़ नहीं हुए हैं चाइना में उसका यहाँ पे नाम नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो Redmi Note 9 Pro का भी आपको कहीं भी नाम नहीं देखने को मिलेगा। तो Note 9 series, Note series जो है वो यहाँ पे सेकंड बैच में सभी आई है, तो आप इसको Note 9 सीरीज़ को भी सेकंड बैच में यहाँ पे समझ सकते हो, जो कि आपके सितंबर एंड तक यहाँ पे ग्रेजुअली धीरे धीरे आपको देखने को मिलेगा। और ये लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हो टाइम एडजस्ट भी हो सकता है आने वाले दिनों में। फिलहाल I hope आपको थोड़ा सा यहाँ से पता चल गया होगा कि डिवाइस आने वाले दिनों में कौन-कौन से डिवाइसेस को कब कब अपडेट यहाँ पे अब देखने को मिल जाएगा, क्योंकि चाइना में पहले अपडेट मिलता है तो आप इस लिस्ट को हंड्रेड परसेंट देख के आराम से समझ सकते हो कि इतने टाइम में आपको यहाँ पे अपडेट मिल जाएगा, कि सितंबर में आपको मोस्टली नोट सीरीज़ के अपडेट देखने को मिल जाएंगे। उसी के अलावा यहाँ पे थर्ड बैच जिसका अभी कोई भी तारीख यहाँ पे नहीं है, मंथ यहाँ पे नहीं दिया गया है, वो सब इस डिवाइसेस में मिलेगा। फिलहाल इसके अंदर आप देख सकते हो रेडमी का Redmi 5A या 5 वगैरह कोई भी डिवाइस नहीं है, सिर्फ Redmi Note 5 देखने को मिलता है। अब इस चीज़ का वेट करना होगा आने वाले दिनों में, क्योंकि इंडिया के अंदर यार ये Xiaomi ने कोई भी लिस्ट नहीं दी है इस तरीके से, जो कि एक बहुत ही बुरा काम यहाँ पे करा है। फिलहाल तो यही लिस्ट देखने को मिलती है। होपफुली आपको कुछ यहाँ पे पता चल गया होगा, आपके डाउट्स वगैरह थोड़े से क्लियर हो गए होंगे। अगर हुए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, वीडियो को सब्सक्राइब करिए। अरे यार उल्टा बोल रहा हूँ मैं भी यार, प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। कोई भी चीज़ है, कोई भी दिक्कत है, आप हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।